हाय एवरीवन, स्वागत है आपका इस वीडियो में। बात करेंगे इस वीडियो में the function of education. आपको ये भी कह सकते हैं कि ऑब्जेक्टिव्स यानी कि शिक्षा के उद्देश्य या शिक्षा के कार्य। तो दोस्तों चार संदर्भों में बात करेंगे। पहला है कि मानव के लिए शिक्षा, the education for human being. दूसरा है दोस्तों एजुकेशन फॉर सोसाइटी यानी कि समाज के लिए शिक्षा। तीसरा है दोस्तों देश के लिए शिक्षा, education for the nations. And the last one is कि विश्व संदर्भ में शिक्षा, विश्व संदर्भ में शिक्षा के कार्य। So the function of education in world context. ये चार पॉइंट है जो कि आपके सिलेबस में दिया गया है जिस पे कि सवाल पूछे जाने। तो इस वीडियो में हम दो पॉइंट्स को कवर अप करते हैं, मानव जीवन के लिए शिक्षा, education for the human life, और दूसरा देखेंगे कि समाज के लिए शिक्षा। तो इस वीडियो में हम इस चीज़ को देखने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तों।
तो बात करते हैं दोस्तों एजुकेशन फॉर ह्यूमन लाइफ, मानव जीवन के लिए शिक्षा, और ये एक ऐसी चीज़ है जिसके बगैर जीवन अधूरा है। देखिए, शिक्षा मनुष्य के भीतर अच्छे विचारों का निर्माण करती है, मनुष्य के जीवन का मार्ग प्रदर्शित करती है कि आपको कैसा इंसान बनना है। बेहतर समाज के निर्माण के लिए सुशिक्षित नागरिक की भूमिका महत्वपूर्ण होती है और इंसानों में सोचने की शक्ति होती है, इसलिए वे सभी प्राणियों में श्रेष्ठ होते हैं। माना जाता है कि जो मनुष्य हैं, जो इंसान है ना, उनके अंदर एक सोचने की क्षमता होती है, इसलिए वो सभी प्राणियों से बेहतर है। इसलिए इंसान को, मनुष्य को अशरफुल मखलूक कहा गया है, एक बेहतर मखलूक, बेहतर इंसान कहा गया है, वो सभी प्राणियों से श्रेष्ठ होता है। अब यहाँ पे जो शब्द लिखा है उसको ध्यान से देखिए। अशिक्षित मनुष्य की सोच पशु के समान होती है। ये थोड़ा सा डिबेटेबल टॉपिक है, मगर इसको अभी एक्सप्लेन करेंगे। वह सही गलत सॉरी वह सही गलत का फैसला नहीं कर पाता है, इसलिए शिक्षा मानव जीवन के लिए ज़रूरी है, उसे ज्ञानी बनाती है शिक्षा। यहाँ पे जो बात कही गई कि अशिक्षित मनुष्य की सोच पशु के समान होती है। आप आगे पढ़ेंगे तो एक शब्द आता है शिक्षा और साक्षरता। साक्षरता का मतलब कि पढ़ने लिखने की योग्यता होना, और शिक्षा का मतलब कि एक शिक्षा होना, व्यवहार में परिवर्तन होना। अब यहाँ पे अशिक्षित व्यक्ति का मतलब, अगर आप जैसे ये सोचेंगे, मैं अपने दादा दादी की बात करूँ तो उनके पास कोई डिग्री नहीं थी, तो क्या वो अशिक्षित थे? आप इसके सेंस में बात कर लें, जैसे प्रभु श्री राम हो गए, ठीक है, प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हो गए, इनके पास कोई डिग्री नहीं थी, तो क्या ये अशिक्षित थे? देखिए, शिक्षित होने के लिए कभी किसी डिग्री की ज़रूरत नहीं होती। शिक्षा तो हम अपने समाज से, अपने परिवार से, अपने माँ बाप से, अपने दोस्त से, यहाँ से भी ग्रहण कर सकते हैं। तो यहाँ पे बात शिक्षा की हो रही है, डिग्री की नहीं, पढ़ाई लिखाई की बात नहीं, साक्षरता की बात नहीं हो रही है। और यकीन मानिए, अगर कोई स्कूल नहीं भी गया ना, तो फिर भी वो अपने समाज से एक बेहतर शिक्षित व्यक्ति बन सकता है।
अशिक्षित का मतलब जिसके अंदर कोई संस्कार नहीं है, जिसके अंदर कोई सोचने की क्षमता नहीं है, जो कि स्वार्थी है, उसे हम अशिक्षित व्यक्ति कहते हैं, जिसके अंदर कोई संस्कार नहीं है। तो यहाँ पे बात उस व्यक्ति की हो रही है, ऐसे व्यक्ति की नहीं जो कि पढ़ा लिखा नहीं है, ठीक है। और हाँ, बहुत लोग पढ़ने लिखने के बाद भी अशिक्षित होते हैं, उनके पास हालांकि डिग्री है लेकिन फिर भी वो अशिक्षित है। ये थोड़ी सी डिबेटेबल टॉपिक। तो अशिक्षित का मतलब जिसके पास संस्कार नहीं है, जिसके पास समाज में रहने का तरीका नहीं है, जो कि समाज के प्रति सोचता नहीं है, ऐसे व्यक्ति की बात की गई है कि अशिक्षित मनुष्य की सोच पशु के समान होती है, ठीक है। तो यहाँ से आपने देखा कि मानव जीवन के लिए शिक्षा क्या है दोस्तों, बहुत ही महत्वपूर्ण है, एक अच्छे विचारों का निर्माण करती है, जीवन का मार्ग प्रदर्शित करती है, एक अच्छा नागरिक बनाती है और इंसान को ज्ञानी बनाती है। ये हो गए शिक्षा के कार्य। चलिए अगर हम पॉइंट वाइज बात करें शिक्षा के कार्य को, तो आप एग्जाम्स में ऐसे कुछ पॉइंट के आधार पर लिखेंगे, जैसे कि आवश्यकताओं की पूर्ति, सेटिस्फेक्शन ऑफ नीड। मनुष्य के जीवन की जो भी आवश्यकताएं हैं, जैसे कि अगर उसके हम अन्न की बात करें, उसके खाने की बात करें, रहने शक्ति की बात करें, तो अर्थ भारतीय के समाज में शिक्षा के मुख्य कार्य आवश्यकताओं की पूर्ति करना है। जीवधारी होने के कारण हमें भोजन चाहिए, मकान चाहिए, वस्तु चाहिए, वस्त्र चाहिए, ठीक है। तो इन सब की पूर्ति हम कहाँ से करेंगे बच्चों? इन सब की पूर्ति हम शिक्षा के माध्यम से करेंगे। इसी के बारे में स्वामी विवेकानंद ने लिखा था कि शिक्षा का कार्य यह पता लगाना है कि जीवन की समस्याओं को किस प्रकार हल किया जाए, और आधुनिक सभ्य समाज का गंभीर इसी बात, आधुनिक जो मॉडर्न सोसाइटी है वो उसका मेन फोकस यही है कि जो भी नीड्स है आपके उसकी सेटिस्फेक्शन किया जाए, उसकी पूरी की जाए, आवश्यकताओं की पूरी की जाए। अगला हमारा क्या है बच्चों? अगला हमारा है कि आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, आत्मनिर्भर भारत। हम आत्मनिर्भरता मतलब जो हमारी ज़रूरत की चीज़ें हैं उसे हम खुद पूरा कर सकें, हम बहुत ज़्यादा सरकार पे डिपेंडेंट ना रहें या अपने किसी और पे डिपेंडेंट ना रहें। तो इसके लिए क्या है भैया, हमारा एक आत्मनिर्भरता भी होनी चाहिए। आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, अचीवमेंट ऑफ सेल्फ सफिशिएंसी। इसके बारे में फिर स्वामी विवेकानंद जी कहा है कि केवल पुस्तकीय ज्ञान, सॉरी यहाँ पे ज्ञान हो जाएगा, केवल पुस्तकीय ज्ञान से काम नहीं चलेगा, हमें उस शिक्षा की आवश्यकता है जिससे व्यक्ति अपने स्वयं के पैरों पे खड़ा हो सके, मतलब एक आत्मनिर्भर बन सके, ठीक है बच्चों। अगला पॉइंट हम देख लेते हैं, व्यावसायिक कुशलता की प्राप्ति। मतलब आप आज के समाज में देखेंगे कि बच्चे पढ़ाई लिखाई करके इंजीनियर बन रहे हैं, डॉक्टर बन रहे हैं, बी फार्मेसी कर रहे हैं, सीए बन रहे हैं, ये सारी चीज़, टीचर बन रहे हैं, आर्मी में जा रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है, एक व्यावसायिक कुशलता की प्राप्ति है। इसके अलावा भी कढ़ाई, बुनाई, सिलाई, अचार बनाना, मुरब्बा बनाना, ये बेहतर क्या है, आपकी एक व्यावसायिक कुशलता, मतलब आपको कहीं ना कहीं फाइनेंशियली तौर पर मजबूत करने का कार्य कर रही है एक इंसान को। वो कौन कार्य कर रही है? शिक्षा। अच्छे नागरिकों का निर्माण, ठीक है, मैंने वही बात कहा ना कि शिक्षा से हम एक अच्छे नागरिक बनेंगे, इससे क्या होगा, एक देश बेहतर बनेगा। व्यक्तित्व का विकास, आपकी पर्सनालिटी डेवलपमेंट होगा। एक सभ्य समाज में भी आप खुद को खड़ा कर सकते हैं, एक अच्छे व्यक्ति की तरह खुद को प्रदर्शित कर सकते हैं। अच्छा, बात यहाँ पे जब व्यक्तित्व के निर्माण की आती है तो इसका मतलब ये नहीं कि कोट और पॉइंट का मतलब ही एक अच्छा व्यक्तित्व होता है, नहीं। आप धोती कुर्ता, महात्मा गांधी को देख लीजिए, ठीक है, आप उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी को देख लिए, बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी को देख लीजिए, ये लोग बड़े साधारण कपड़ों में रहते हैं, लेकिन क्या है, इनका व्यक्तित्व ऊंचा है, ठीक है, इनकी पर्सनालिटी बेहतर है। ये जिस कपड़े में जाते हैं उस वही कपड़ा ब्रांड बन जाता है। तो ज़रूर नहीं कि पर्सनालिटी का मतलब कोट पैंट और टाई होता है, लहंगा सूट और सल, ये नहीं, एक अच्छी साड़ी हो या सलवार, ये भी एक पर्सनालिटी आपको प्रदर्शित कर सकती है। तो शिक्षा क्या करता है, आपके व्यक्तित्व का विकास करता है, चरित्र का विकास करता है, एक अच्छा कैरेक्टर बनाता है इंसान का, कि हम जो अपने बारे में सोच सकते हैं वही दूसरे के बारे में सोचें। ऐसा नहीं कि वो लड़की है किसी और किसी से तुम गलत सोचे, नहीं, ये गलत बात है। जो हम अपने बारे में सोच सकते हैं वही हम किसी और के बारे में सोचें। ये शिक्षा हमारे अंदर क्या करती है, भावना जगाती है, हमारे चरित्र का, हमारे कैरेक्टर का निर्माण करती है। जीवन के लिए तैयारी, आपके जीवन के लिए तैयारी दे दी है कि आपको भविष्य में कैसे जीना है। जैसे मान लीजिए अभी आप एडल्ट हैं या फिर जस्ट आपने टीन एज क्रॉस किया है, आपको भविष्य में कैसे जीना, आपका बुढ़ापा कैसे होगा, आपका एडल्टहुड कैसे होगा, ये सारी चीज़ें आपको शिक्षा के माध्यम से ही तैयार होना है। अगला पॉइंट है दोस्तों, मूल प्रवृत्तियों का नियंत्रण। जैसे इंसान के अंदर मूल प्रवृत्तियां पाई जाती हैं। आइए मैं इसको, ये सारे पॉइंट्स मैंने लिखे हुए हैं, ठीक है, इसका मैं पीडीएफ टेलीग्राम में शेयर कर दूंगा। ये सारे पॉइंट देखेंगे ना तो उसमें मैंने लिखा हुआ है, मैं बस आपको समझा रहा हूँ क्योंकि ये ना आप खुद अपने शब्दों में लिख सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे देख लीजिए, महात्मा गांधी ने क्या कहा था व्यक्तित्व के विकास के बारे में। शिक्षा से मेरा तात्पर्य बालक और मनुष्य के शरीर, मन तथा आत्मा का सर्वांगीण विकास करना, ये महात्मा गांधी ने कहा था, ठीक है। इससे आपके व्यक्तित्व के विकास। जीवन की तैयारी का मतलब विलमॉट ने कहा था कि शिक्षा जीवन की तैयारी है, Education is the preparation of life, ठीक है। मूल प्रवृत्तियों का नियंत्रण, जैसे कि इंसान के अंदर कुछ मूल प्रवृत्तियां होती है, जैसे इच्छा होती है, ठीक है, कि कोई पाने की इच्छा, किसी को पाने की इच्छा, जिज्ञासा, जानने की जिज्ञासा, प्रेम, क्रोध, ईर्ष्या, लालच इत्यादि। तो इन पे आपको नियंत्रण रखना है। प्रेम अच्छी प्रक्रिया है, लेकिन इस पे बिना नियंत्रण के ना फिर अच्छी प्रक्रिया नहीं होती। ऐसा नहीं कि आप कभी भी प्यार करने लगे, किसी से प्यार करने लगे डेली आपको, तो ये सारी चीज़ें ना नियंत्रण रखना है, ठीक है। ये शिक्षा के माध्यम से आपके कंट्रोल आता है कि हम एक इंसान है, हर चीज़ को कंट्रोल है ना। The excess of anything is a dangerous, किसी चीज़ की अधिकता ख़राब होती है। तो मूल प्रवृत्तियाँ जो हमारे अंदर है उसका नियंत्रण रखा जाए, कंट्रोल रखा जाए। तो ये हो गए दोस्तों बहुत ही बेहतरीन पॉइंट आपके लिए मैंने बताया। ये क्या थे बच्चों, ये थे मानव जीवन के लिए शिक्षा के कार्य, ठीक है। तो आप इन पॉइंट के आधार पर इसको व्याख्या करिए, बहुत बेहतरीन नंबर आएगा, या फिर एक, एक बहुत ही जेन्युइन आपको पॉइंट बताया गया है जिसको आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं। ओके दोस्तों,
अब हम देखेंगे कि समाज के लिए शिक्षा का कार्य क्या है या फिर उद्देश्य क्या है। तो समाज के लिए शिक्षा अर्थात एजुकेशन फॉर सोसाइटी। तो इससे पहले आइए ज़रा हम समाज को समझते हैं। और एक बहुत ही अच्छा प्रश्न आपसे पूछा जाता है कि समाज की विशेषताओं पर प्रकाश डालिए और समाज के लिए शिक्षा के कार्यों का वर्णन करिए। I mean specify the characteristics of the socialization और society and explain the function of education for society. This type of question you might ask. So let's discuss की characteristics क्या होती हैं, समाज की विशेषताएं क्या होती है। उसके बाद हम देखेंगे कि समाज के लिए शिक्षा के कार्य क्या हैं।
दोस्तों अगर समाज की बात करें तो समाज की परिभाषा को क्या कहा गया, जैसे कि एम गिन्सबर्ग ने कहा था कि समाज व्यक्तियों का संकलन है, कलेक्शन है, ठीक है, जो उनके अंतर संबंधों और व्यवहारों विधियों द्वारा संगठित होता है, ठीक है। हमारे आपस के रिलेशंस हैं, हमारे बिहेवियर्स के अलावा जो हमारे एक संगठन है ना, उसी को हम समाज कहते हैं। तथा उन व्यक्तियों से भिन्न है जो कि इस प्रकार के संबंधों द्वारा बढ़े बधे नहीं है, मतलब जुड़े हुए नहीं है। इसलिए आपने देखा होगा कि आपसे कहा जाता है कि एक समाज होता है, जैसे कि मुस्लिम समाज या फिर क्रिश्चियन समाज, हिंदू समाज, सनातन समाज। तो एक समाज क्या है बच्चों? समाज ये है जो कि कई व्यक्तियों के आपस के संगठन है जो किसी आप आपसी संबंध या आपसी व्यवहार से एक दूसरे से जुड़े होते हैं, तो इसको हम समाज कहते हैं। अगर हम समाज के कार्यों की बात करें, सॉरी, समाज के कार्यों को जानने से पहले आपको समाज की कुछ विशेषताएं जाननी होगी। समाज की कुछ विशेषताएं होती हैं, कुछ ना इसके characteristics होते हैं जिसको जानना बहुत ही जरूरी है। जैसे पहला कि अमूर्त। अमूर्त का मतलब, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है दोस्तों, कई बार सीटेट में पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सी समाज की विशेषताएं नहीं है। तो पहला अमूर्त जो है ना, ये विशेषताएं हैं। अमूर्त का मतलब क्या होता है? जैसे अमूर्त का मतलब ये होता है बच्चों कि ना ये समाज एक अब्स्ट्रैक्ट है, मतलब दिखाई नहीं देता। जैसे मैं आपसे कह दूं कि प्रेम, प्रेम, प्रेम वास्तव में ये एक भावना है, एक फीलिंग है जिसको हम सोच सकते हैं, समझ सकते हैं। वास्तव में ये दिखाई नहीं देता, ना हम इसे टच कर सकते हैं, ना छू सकते हैं, ना इसकी आकृति बना सकते हैं। ठीक वैसे ही अगर हम समाज की बात करें तो समाज लोगों का संगठन है, हम इसकी व्याख्या कर सकते हैं लेकिन इसकी आकृति नहीं बना सकते, इसे छू नहीं सकते, ये एक भावना है, अमूर्त होती है। समाज की विशेषता ये भी है कि ये पारस्परिक जागरूकता है, कि म्यूचुअल अवेयरनेस है, कि हम जानें कि हमारे आसपास की चीज़ें कैसी हैं, हमारा समाज कैसे, समाज में चीज़ें कैसी चल रही हैं और क्या चल रहा है, ये सारी चीज़ें क्या हैं। तो बच्चों समाज की विशेषताएं क्या हैं? पारस्परिक जागरूकता, समानता और भिन्नता। मतलब समाज के लोगों में एक समानता भी होती है कि जैसे आप एक समाज की ले लें तो उनके अंदर कुछ समानताएं हैं। समानताओं का मतलब उनके उद्देश्यों में समानता होगी। जैसे कि मान लीजिए कि पूजा करना, समा पूजा करने का तरीका समानता होगा कि पूजा करने का उद्देश्य क्या है? पूजा करने का उद्देश्य है कि भगवान को प्राप्त करना, भगवान की आशीर्वाद को प्राप्त करना, ये उनका उद्देश्य बिल्कुल समान है। लेकिन हो सकता है पूजा करने का तरीका अलग हो, ठीक है, कोई कुछ तरीके से पूजा करता है, कोई दूसरे तरीके से पूजा करता है। तो समाज की विशेषता है कि इसके अंदर समानता भी होती है और भिन्नता भी होती है। सहयोग एवं संघर्ष, सहयोग होता है एक दूसरे के प्रति सहयोग। घर में अगर कुछ दुख दर्द परेशानी होती है या फिर कुछ अच्छा चीज़ होता है तो वो सहयोग, एक दूसरे का सहयोग होता है। चीज़ें कॉन्फ्लिक्ट भी होती हैं, अगर कोई गलत करे तो आपका हर गलत पे कोई इंसान साथ नहीं देता, तो ये चीज़ें सहयोग और संघर्ष भी होती है। पारस्परिक निर्भरता भी होती है, एक दूसरे से इंसान को ज़रूरत होती है, ठीक है, हम आप कभी आप कभी आप हमारे काम आ गए, हम आपके काम आ गए, तो ये सारी चीज़ें समाज की विशेषताएं हैं, सामाजिक चीज़ों की विशेषताएं, और ये सब चीज़ अपने अंदर होनी चाहिए। परिवर्तनशील प्रकृति, वो कहते हैं ना changing is the law of nature, change is the law of society. तो परिवर्तनशील ना जो प्रकृति है ना, वो उस समाज की क्या प्रकृति है। जैसे कि मान लीजिए कोई ज़रूरी है कि कोई इस समाज में अगर कोई चीज़ें हैं तो वो हमेशा के लिए रहेंगी, वो चीज़ें बदलती रहती हैं, चीज़ें बदलती हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं मुस्लिम समाज की बात करूँ तो एक टाइम था कि ये लोग कुर्ता पजामा ज़्यादा पहनते थे। अभी देखिए, अभी कुछ लोग पहनते हैं, बाकी लोगों ने कम कर दिया। ठीक उसी प्रकार से जैसे कि नकाब का चलन हो गया, बहुत कम हो गया। ऐसे हिंदू समाज में भी जैसे घूंघट का हो गया या फिर और भी सारी चीज़ें हैं, तो ये क्या होती है, थोड़े बहुत चेंजेस होते रहती हैं, परिवर्तन होता रहता है, ठीक है। तो ये क्या है, समाज का परिवर्तनशील प्रकृति होती है। अब यहाँ से हम ये जो नोट्स है मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा, इसमें सब व्याख्या किए गए हैं। हालांकि आपको अपने शब्दों में व्याख्या करना है, मगर थोड़ी सी आपको हेल्प मिल जाएगी। अब हम बात कर लेते हैं कि समाज के लिए शिक्षा क्यों ज़रूरी है, समाज में शिक्षा क्या कार्य करती है, ठीक है। तो आइए, सामाजिक विरासत का संरक्षण, आपकी जो भी सामाजिक सांस्कृतिक अवधारणाएं हैं, विरासत है, आपके त्यौहार हैं, उसका संरक्षण का कार्य करती है शिक्षा, ठीक है बच्चों। सामाजिक सुधार एवं प्रगति, अगर समाज में कुछ कुरीतियां हैं, कुछ कुप्रथाएं, कुछ बुराइयां हैं, तो शिक्षा के माध्यम से हम उसे क्या करते हैं, सुधार करते हैं, ठीक है। सामाजिक नियंत्रण, सामाजिक नियंत्रण भी होता है कि समाज इतना एडवांस ना बन जाए कि हम अपनी सभ्यता को ही खो जाएं। हालांकि चीज़ें हम उसी रास्ते पे हैं, मगर हाँ सामाजिक नियंत्रण रहता है। सामाजिक परिवर्तन होता है, जैसे मैंने बताया चेंजेस। बालक का समाजीकरण, यहाँ पे समाजीकरण की थोड़ा देख लीजिएगा। समाजीकरण का मतलब कोई बच्चा है जो बिल्कुल समाज से कटा रहता है, उसको समाज के बारे में पता ही नहीं है, वो सहयोग, प्रेम, स्नेह आपस के वो करता ही नहीं है, तो शिक्षा के माध्यम से हम उसे क्या करेंगे, उसे समाजीकरण करेंगे, समाज से जोड़ेंगे उस चीज़ को। सामाजिक भावना का समावेश, मतलब एक ऐसा भावना जो सबके लिए सोचे, ठीक है, जो सबको एक साथ लेके रखे, इस भावना का हम क्या करते हैं, समावेश करते हैं। तो बच्चों इस प्रकार से ये पॉइंट यहाँ पे ख़त्म हुआ। इसके जो नोट्स थे ना, ये जो, ये सामाजिक भावना संरक्षण, तो इसके भी नोट्स मैं आपको यहाँ पे प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहाँ से लिख लीजिएगा, ठीक है बच्चों।
तो दोस्तों इस तरह से यह दो पॉइंट्स आज खत्म हुए यहाँ पे। मैं इस वीडियो को यहीं ख़त्म करूँगा। देखिए ये ऐसा पॉइंट्स है ना जो कि नॉर्मल चीज़ें हैं, वो आपको पता है, मगर एक बार देख लेने से, समझ जाने से ना फिर एग्जाम्स में लिखने में मज़ा आता है, फिर उतना हमें ना वर्ड पावर मिलने लगता है, शब्दकोश हमारा बढ़ जाता है। तो इस तरह से ये दो पॉइंट्स कवर अप हुए। दो पॉइंट्स को हम अगले वीडियो में देख लेंगे कि education, function of education for nation and the function of education for world context. तो इन दो पॉइंट्स को देख लेंगे। और ये जो पीडीएफ है, ये जो अ, मैंने नोट्स बनाए हैं, उसका मैं पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा। नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है, आप अपने यूनिवर्सिटी के हिसाब से उस टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए और एक साथ पढ़ेंगे। टेंशन मत लीजिए, मैं आपके सारे यूनिट्स कवर अप कराऊंगा। सो, बाकी ये वीडियो आपको कैसी लगी अपना फीडबैक जरूर दें, हमें कमेंट में बताएं। मुझे ना आपकी कमेंट का बड़ा इंतज़ार रहता है, मुझे अच्छा लगता है कि हाँ लोग मुझे बता रहे हैं। अगर पॉजिटिव या नेगेटिव जैसे भी फीडबैक आती है, मैं उस हिसाब से अपने और वीडियोस, जैसे किसी ने कह दिया अच्छी नहीं तो मैं उस पर वर्क करता हूँ और इम्प्रूव करता हूँ इस वीडियोस को। सो, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। कमेंट में अपनी राय जरूर दें, नहीं जुड़े हैं चैनल से तो सब्सक्राइब करके चैनल से जुड़ जाइए, लाइक कर दीजिए और ज्ञान बांटने से बढ़ता है शेयर कर दीजिए अपने कॉलेज ग्रुप में। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।